है बच्चो आज हमनों laws of motion का part 5 देखेंगे तो हमनों स्टार्ट करते हैं 5.9 टॉपिक के साथ that is common forces in mechanics तो बच्चो यहां पर mechanics हम देखते क्या होता है कि mechanics वह चीज होता है mechanics एक ऐसी study होती है जिस study में macroscopic objects की study होती है मतलब macroscopic जो भी object रहेगे न macroscopic bodies इसकी study होती है mechanics में ठीक है तो अब हम देखते कि में common forces रहते हैं वह क्या क्या होते हैं वह जड़ा देखते हैं अभी तक तो हमने देखा था कौन-कौन से फोर्स होते हैं तो वहीं चीज को थोड़ा और एक बार एक बार स्टड़ी कर लेते हैं अब इसका पहला जो है आपको पता है first चीज क्या है कि इसमें एक non-contact force होता है मैं starting में आपको बता था ठीक तो non-contact force जो रहता है वह कौन सा फोर्स रहता है अब mechanics की बाद चल लिए ना macroscopic bodies की बाद चल लिए तो non-contact force में हम लोगो सबसे पहला फोर्स हो रहा ग्रेविटेशनल फोर्स ठीक यह ग्रेविटेशनल फोर्स मेकेनिक्स का एक ऐसा पार्ट है जो कि बहुत massive बहुत ज्यादा massive force है ठीक है mechanics में सबसे ज्यादा massive force आपका gravitational force ही है ठीक है अब gravitational force क्या होता है कि अगर जैसे मैं आपको example लिया था आप च्छत पे जाके पत्थर को खली drop कर दो तो surface पे अपने अपने अप्य अट्रेक्ट हो जाता है ठीक है तो यह ऐसा force है कि जो कि मैंने अभी बता है non contact force है अपका जो पत्थर है वो contact में था नहीं लेकिन फिर उस पर फोर्स लगा वह जो पत्थर है वह surface पे आया ठीक है ना force लगा due to gravity और यह जो gravitation force है ऐसा नहीं कि जो अर्थ के surface है उसके उपर ही लगे यह ऐसा यह आर्थ के जो बाहर भी object रहते हैं ठीक है बाहर जो object रहते हैं उस पर भी gravitational force लगता है आप इस चीज़ में यहां पर नहीं ले रहा हूं क्यूंकि हम लोग बात कर रहे हैं जो जो बात जो मेकनिक्स जो पार्ट हम लोग मैक्रोस्कोपिक बॉडिस से डील करने वाले तो ग्रेविटेशनल पॉर्ट पर ही लगता है वह इसके लिए आप यह पर इलेक्टर की बात नहीं कर रहा हूं ठीक है तो यह पहला था आपका नौन कॉंटक्ट फ ठीक है एक्जमपल हमने कई बार इस चीज लिया हुआ एक्जमपल तो यहां पर लेता हूं में एक टेबल है सिंपल वह एक्जमपल एक टेबल उसके पर बुक रखा हुआ है ठीक है अब यह जो बुक है इसको पर कौन-कौन सा फॉर्च लग रहा है वह जड़र देखते है ठीक है इस पर फोर्स लग रहा है अब यह जो टेबल है टेबल का सर्फिस यह भी उसके पर फोर्स लगा रहा है बुक के ऊपर बाइन्यूटन थर्ड लोग जो की रहता है नॉर्मल रियक्शन तो यहां पर दो फोर्स हो गया एक वेट हो गया जो नॉर्मल रियक्शन ठीक अब यह जो बुक है अगर यह table slippery रहता मतलब table पर जो friction कम रहता तो बुक sleep होता है नहीं लेकिंट book उदर का उदर यहीं है क्यों? विफास अफ्रीक्षिन तो यह book पर आपका friction force भी लग रहा है अगर book यह side में sleep होने माला रहता है तो friction force ऐसे लगता और अगर बुक यह साइट में चलता तो फ्रिक्शन फॉर्स ऐसे लगता तो इस पर आपका फ्रिक्शन फॉर्स भी लग रहा है इसका मतलब हमने यहां पर कौन-कौन से फॉर्स देख लिए तो हमने देखा नॉर्मल रेक्शन फॉर्स है एक वेट फॉर्स है एक फ्रिक्शन फॉर्स है एक फ्रिक्शन फॉर्स है फ्रिक्शन फॉर्स है तो हमने तीन फॉर्स यहां पर देखा तो यहां पर हमने कौन-कौन से फॉर्स देखे नॉर्मल वेट और फ्रिक्शन फॉर्स अब बोलते हैं बोलती में आपकाम करो आप पानी भर तो उस पानी में अगर आप कोई टॉप उल्टा करके डालो ऐसा डालो ऐसा डालो तो क्या होता है कि यह पानी ऐसा हो जाता है थोड़ा जितना टॉप का स्वेस रहता है वह पानी ओवर कर लेता डितना ओंका सपेस के ऊपर चला जाता है और यहां पर करोपर जाता है सबस or पैंक ask है मगगे लिलकार लेलो जो भी है तो इसमें क्या लगते है कि जितना भी पानी जो है कि सपरेट हुआ है मतलब इतना पानी को वह पेस हुआ स्पेस स्वायक तो जितना भी पानी दिस्प्लेस हुआ उतना ही फोस उसके उपर लगता है जिसको हम बोलते है बॉयंसी फोस इसका नाम क्या है बॉयंसी पोस मैं नीचे लिखता हूँ है चलो यहाँ पर लिखता हूं इसका नाम क्या है बूइंस इलयोगन लिदा इस होता है इसा करके उल्टा करके मग ड़estab ठीक है तो आपको बाद के उपर एक होता है है यह लिए फैसे जिछे इसे on हम बोलते हैं तो यह बी एक कांटेक्ट फॉर्स में आता है क्यां तो इसका नाम है यह समझे नोमल डिरेक्शन लो यह होता है कि अभी जैसे मैंने कर लेक्चर में बता है कि जैसे अपने डागा लिया स्ट्रिंग में मास बांद दो तो जो मास है वह स्ट्रिंग को धागे को नीचे के तरफ पीचेगा तो यहां पर जैसे अगर वह धागे को यह मास नीचे के तरफ फिचे लाए तो यह जो धागा है स्ट्रिंग है वह मास को उपर के तरफ पीचेगा जिसको हम बोलते हैं तो एक और फोर्स हमने कौन सा देखा टेंशन फोर्स होता है जो की इकवल रहता है इसके वेट के बराबर रहते हैं जो जीतना भी मास के खीच रहा है ना उसके इकवल ही रहेगा ठीक है तो यह पांच ने पहते हैं हमेल सी हले खोर कोन्टैक्ट विस में से टेक्वट और ओधा ये और अ क्यों कहले हो गया शोर्द फोर्स हो गया çार हो गया और जो पांच और पोंच वंतर और यूitt हमें द्टेंशन फोर्स हो गया और एक फोर्स हम लोग देखने वाले जो कि छे फोर्स हम लोग यहां पर देखेंगे तो ठीक है इतना कॉपी कर लो अरफ करता हूं अंदर की तरह ठीक तो आप क्या करता है स्प्रिंग आपको उल्टा फोर्स लगाएगा तो यहां पर फोर्स लगता है बच्चों डिस्प्लेश्मेंट के बरावर रहता है मतलब जितना आप डिस्प्लेश करोगे उली से स्प्रिंग को उतना जादा स्प्रिंग आपको फोर्स देगा ठीक है तो यह होता है एफ इस एकल टू माइनस के बरावर होता है जो के होता है आप तो फोर्स कॉंस्टेंट यह इस चीज़ को डिटेल में हम पढ़ेंगे बा ठीक है तो यह होगे आपका सिक्स्ट वाला फोर्स तो यह च्छे टाइप के फोर्स आपके उस टेश्ट्रूप में दिया हुआ है जो भी थीरी ओदिया है तो अब आगे बढ़ते हैं यह आप कॉपी कर लो अब जैसे बच्चों हम लोग बात करें मेकानिक से मतलब मैक्रो स्कोपी जब बॉडिक की बात करें ठीक है तो क्या होता है जो एक पॉइंट यहां पर अपनोड कर ले ठीक है ना क्या करना की जो ग्रेविटेंशनल फोर्स और वो जो जो एलेक्रिकल फोर्स यह दोनों तो बातो होता है तो अभी क्या होता है कि अगर जैसे कोई भी कॉंटेक फूस लग रहा है जैसे मैंने अब को बड़ा है टेबल और बोग्का बता है तो क्या होता है कि एलेक्ट्रॉंस होते हैं होते हैं तो इलेक्ट्रण की वद्द से लेक्ट्र इस्टी आता है तो एक्ट्रिकल फोर्स भी आएगा तो क्या होता है कि जो सारे जो कॉंटेक्ट फोर्स से आराइज हुआ है ठीक है ना बट हम लोग मैक्रोस्कोपिक की जब बात करेंगे तो को मैक्रोस्कोपिक की बात करेंगे तो हमको लेना ही पड़ेगा याधा तो यहाँ अनुड करेंगे इसके लिए इसके लिए पर इलेक्रिकल नहीं आएगा जब्त को एक वह मैने बता तो यहां पर नोट कर लेना क्या करना कि जो contact forces a contact forces arises arises from electrical forces तो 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 यह यह आप याद दखने अलेक्ट्रिकल फोर्स तेक है तो यह भी आप नोट का लिनाएं पॉइंट अपने नोट किया अब हम नेक्स टॉपिक प्राइएंगे 5.9.1 तो अब क्या होता है कि फ्रिक्शन के हम डिटेल में थोड़ा बढ़ेंगे कि फ्रिक्शन लगया कैसे कब लगया क्यों लगया ठीक है तो देखो वही एक्जामपल लेते हैं वही अपना पुराना अच्छा वला एक्जामपल टेबल है ठीक है टेबल है और इस पर वूग एक तल दिया है ठीक है तो देखो क्या होता है यहाँ पर होता कि यहाँ जायर अपने अब इदर जा रहा है । तो क्योंकि friction उसपर लगा वए पहले सी already friction वहा पे लगा हुआ है अब होता क्या है कि मैं यहां से फोर्स अपलाए करता हूं क्या करता हूं apply force मतलब you can say अब देखो कोई भी बुक रेस्ट पर रहेगा या फिर uniform motion पर रहेगा according to first law अपने पढ़ा था ना according to first law जब net force zero रहेगा किसी भी बॉड़ी पर तो उसका acceleration भी जिरो होता है तो बॉड़ी जैसा state में वैसे state में रहेगा ठीक है यह आपने पढ़ा था यह हमने फिर्स लो देखा था ठीक तो मैंने यहां पर force apply किया अब वह force में apply कर रहा है तो मैं force यहां पर इतना apply करूंगा सब्सक्राइब किया कितना let's say one Newton ठीक है मैं example ले रहा हूं लेट से वन न्यूटन अप्लाए किया तो जैसे मैं force अप्लाए किया तो वह बुक ना हिला नहीं वह उधर का उधर रहा है क्यों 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 सब्सक्राइब उसको मैं स्मॉल एफिलेता हूं ठीक है तो देखो अब क्या होता है कि जैसी ने टेक सब्सक्राइब करता हूं तो अब क्या होता है कि यहां पर दो न्यूटन देता हूं ठीक तो अब अब देखो यहां पर चीज नोड करना ध्यान से नोड करना ठीक जैसे अच्टरनल को नी फोस देता हूं भच्छो यह बहुत हिंत इंपरुटन करना डीचक तो इस अपलाय करते हैं कि स्ट्राटिक फ्रिक्षिन क्या होता है जरा मैं पूना को रूखा हुआ तो यह एक ऐसा स्ट्राप्षिन होता है जो बॉड़ी को रोक ke रखहा है इसकोन गोलेंगे स्ट्राइट फ्रीक्षिन समझा आप एक और तोाफ फरमक्षीन सब्सक्रिद को तब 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 वहीं पर रखे रखे तो यहां पर भी नेट एक्षिनल फोर्स जीरो ही लगा तो आप बॉडियों नहीं है तो अब मैं क्या करूं जो स्टैक्टिक फ्रिक्षिन यहां पर मैक्सिम्म पहुंच गया तो न्यूटन को तो यहां पर क्या हुआ कि यहां पर जो स्टैक्टिक फ्रिक्षिन फोस्ता उसको कर गया किसने जो एक्सटैक्टिक फ्रिक्षिन क्या है यह ऐसा फ्रिक्षिन है जो कि मोशन को बुक के मोशन को रोक के रखेगा ठीक है अब देखो एक चीज़ इसका नूट कर ले ना आप स्टैक्टिक फ्रिक्षिन कब लगता है स्टैक्टिक फ्रिक्षिन तभी लगए जब आप स्टैक्टइक फ्रिक्षिन नहीं लगेया तब यहाँ स्टैक्टिक फ्रिक्षिन है वो लें लगे यहीं लगए गया जब मैं external force apply करूंगा तभी static friction लगेगा चलो ठीक है यह नोट कर लिए अपने अब हम लोग क्या देखने वाना थे कि static friction depend के इस पर करता है ओके भाई यह जड़ा देखते हैं तो देखो कि जैसे कि जैसे वही लेता हूं अब यहां पर क्या करता हूं बड़ा बुक लेता हूं बहुत ज्यादा मोटा लेता हूं ठीक थोड़ा और लंबा कर देखो तो नीचे के तरफ लगाएगा वह उपर की तरफ नॉर्मल रेक्शन भी लगे या ठीक है तो जो नॉर्मल रेक्शन रहता है हमेशा ठीक है क्या नूट करोगे एक चीज़ा नूट कर लो कि जब भी सर्फेस और जो इसके उपर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है वह होरीजॉन्टल है मतलब किसी एंगल में नहीं है जैसे आप बोल सकते हो कि अगर मैं मेरा ऐसे सर्फेस है और इसके उपर एक ऑब्जेक्ट रख बताया था मैं स्कंडिशन की बात करो भी इस में क्या होता है कि दोनों होरीजंटल वे कोई एक एंगल पर नहीं है कोई यह इस कंडिशन में हमेशा क्या होता है तो जो यह वह नीचे की तरफ वेट लगाएगा गया जाइस एमजी ठीक है और यह टेबल है वह अबजेक्ट के उपर नॉपर नॉम्मन रिच्षन लाएगा एंगल में जागा यह आपन करके रखना बिल्कुल रख लेना नोट करके टाफ Кरता है आक से हुआ अब मैं बताने क्या वाला था कि static friction किस पर डिपेंड करता है तो जैसे कि यहां पर मैंने जो नॉर्मल रेक्शन रहेगा वह अभी बुक तो कम केजी का ना यह बुक मैंने पतला दिखाया तो सपोज नॉर्मल रेक्शन रहेगा ग्रैविटी के वैलू यहां पर दस ही ले ले नॉर्मल रेक्शन फिफ्टीन नुन फिसी है ठीक है नुटन लोग केजी लोग वैठेकर घ्रेविटी का में बनुटन जैएक सिर्फ केजी यह यह मांस होता है उसमें एकसिल्राशन पर दो तो जाएक आपका टूटल वेट होता है तो आपका वेट है ना एकशलेशन डूटु ग्रैविटी के वाद से आपका जो भी किलो रहेगा जितना वह वह ज्यादा रहते हैं बलकि आपका मास बहुत कम है अगर देखा जाए तो ठीक है इसकी बात हम बात में करेंगे तो मैं अ 10- lanca तो यहां पे 50 न्यूटर्ण था तो में पॉर्स 3 नूटर्ण फोर्स को आप क्या होता है कि जैसे कि आपका ब्यूक जदा मतलब मास इसका जाद है तो इसमें जो मैक्सिंम स्टेक्षो क्रिशिन रहे गा ऑसले किस पर कितना रहेगा वह इतना रहे वह इसमें ज्यादा रह सकता है इसमें आपका मैक्सिम स्टेटिक फिक्षिन कितना तू नियूटन था विकॉस आफ फाई केजी विकॉस आफ जो भी आपका नॉर्मल रेक्षिन था फिफ्टी था ना नॉमल एक्षिन मतलब जो ऑपोजिट फॉर्स था और वेट यहाँ एक्षिन बढ़ स्ट्छिङिए तो यहाँ पर जो सॉस्ट नह chefs घ्र से ब्रक्षिन के मैक्सिम् स्ट्रिक्ष स्ट्रेक्षिन है वह फोट व्यूटन होजेग्या तो ऑपश्यादा अनुटते इस्में रहे तो सब्छन लगा तो यहां पर आपको जो भी फोर्स लगाना पड़ेगा वो फाय न्यूटन लगाना पड़ेगा कि फाय फोर्से बढ़ा है तब जाकि यह मोशन में होगा तो यह समझे आप मतलब यहां से मुझे क्या वालूं पड़ाएं कि जो स्टेटिक फ्रिक्शन मैं किस पर डिप बताए क्या हो फ़ह तो जो यह रहेगा मैक्सिम स्टेटिक फ्रिक्शन वह क्या जाएगा सटेटिक स्टेटिक अपे धग्र बदले लिख सकते हो ठीक है यह जब ऐसा कंडिशन रहेगा तब वरना अगर एंगल में रहेगा तो यह बाद में देखेंगे समस में तो यह फॉर्मूला नोट कर लो आप ठीक है अब यह जो भी मैंने आपको बता है यह नोट कर लेना अपने लैंगविज में तो चलो आगे बड़ते हैं इसका मैं नोट्स दे दूगा आपको ठीक है अब टेलीग्राम चैनल तो आपको बता है कि यह वह वह टेबल वाला ले लो यह मोशन में एक आता है जब एक मेक्सिम स्थेडिक फ्रिक्षिन को पार कर लेता है ठीक है तो यह जादा स्थेडिक विक्षिन से टो व्यों बॉर्डी मोशन नहीं होगा ठीक यह समझाएं तो जैसे यह कोडी में होता है मतल् enfrent फोर स है जो प्रिक्षिनल फोरस है जो रोकने वाला फॉर्स था इन फ्रिक्षिनल फोरस उस्से जाद और तो यहां पर यहां पर जैसी क्या मोचानमी डेल्गिंग्जान am आपको बताता है तो जैसे मेरा बोडी मोशन में इसको ले लो फॉर न्यूटन हो गया तो बॉड़ी वह सी मोशन में चल रहा है जैसे यह होता है तो जैसे यह तो इसको ऐसा भी ले सकते हैं उसके उपर हम लोगा फॉर्मॉला क्या आता है एक आरा था म्यूस म्यूस मैं क्या उपर वाले को रफ कर देता हूं म्यूस और यह आधा फॉर्मॉला स्टेटिंग मैक्सिम फ्रिक्शन अगर होरिजॉंटल कंडिशन ने तब तो देखो यह कंडिशन कब आएगा यह वाला यह कंडिशन तब आएगा जब यह भी न्यूटन जब जो मैक्स जब अप अप्लाइब फोर से मैक्सिम फ्रेडिक चैनके बराबर रहेगा तब कंडिशन आएगा ठेक है तब तब बॉडी वो रुका होगा होगा रहेगा ठेक है किसके व्यूटन तो यह ऐसा यह तब कंडिशन आजएगा ठीक है अब देखो अब क्या होता है कि जैसे जैसे यह बॉडी जो है मोशन में आता है किसमें आता है मोशन में आता है तो स्टेटिक फ्रिक्षिन तो कम हो जाता है वहां पर स्टेटिक फ्रिक्षिन नहीं रहेगा लेस हो जाता है तो वहां पर जब बॉडी चलता है तो वहां पर कौन सा फॉर फ्रिक्षिन आता है बोदी मोशन में तो तभी जब ह ranking यह समझें थीक है तो यहां से हमने क्या क्या बता है कि जब बोडी बोडी इंद बोडी इस इन मोशन तो जो फ्रिक्षिन रहेगा वह जागा इसको फ्रिक्षिन भी बोलते हैं तो यह इसका जो लौ है इसी पर डिपेंड करेगा तो जो किस पर डिपेंड करेगा तो और यहां पर जो fk रहेगा वो is equal to mu k n हो जाएगा ठीक तो यह कानिडिक फ्रिक्शन का भी same ऐसे आएगा mu k n तो यह भी आप note कर लेना important से है यह कानिडिक फ्रिक्शन कब लगया जब body motion में है तब लगया रुका हुआ है तब नहीं लगया ठीक है तो यह चीज़ बहुत important चीज़े note कर लेना ठीक है ओके ठीक है अब हम लोग बात करते कि मिवेस यहां पर था न यह मिवेस क्या है यह भी important है यह वाला formula तुम्हें आपको बताई यह दोनों important है तो मिवेस यहां पर रहता है coefficient of static friction इसको क्या बलेंगे coefficient of static friction ठीक है और friction में समाझ एक है और मू के रहेंगा वह रहेंगा coefficient of coefficient of कि यह कौन सा किने रिक्षंन से किने तयां कि और यह आप नोट करने जो कि रहता है He हमने देख लिया अब इन दोने में अब हमेश 다리가 में तो हम ना हमेशा एक्सपरिमेंट क्या सज़ेस्ट करता है एक्सपरिमेंट यह सज़ेस्ट करता है कि जो म्यूके है जो म्यूएस है वो बढ़ा रहेगा मूठ कर ले ना relevant करते हैं झालो मैं इसको करता हूं कि अटिक कैनेटिक स्रिक्षन में किया होता here जैसे यह का यह बाड़ी और कि शुरुव reconnect धेक बाड़ी वस्हां जरुक्रवार मोशन चैनिगे होता है ठीक है यहाद रक्षन किया होता है relative motion हम लोग होता है actually बहुता है एक सलिए मोशन नहीं बोलेंगे रिलेटिव मोशन को मैंने आपको बता है कि मतलब यह जो बुख रहा है बुख सर्फेस के साथ से बुख इदर जा रहे है और जार साथ ganhar को बंको क्या बोलेंगे शि lid सिस्क नहीं कि मोसिजिन रखना और क्या नूटद करना की देखो Boy हमें पते यह दो होता है तो तो कभी बहुत अगर किसी बॉड़ी में अगर बता सकते की मतलब इस बॉडबी पर पिस बॉडब स transformation लग रहा है तो यहां पहने क्पा अब को पता है कि कभी भी लग रहे तो समझना इस पर फोर्स भी लग रहा है ठीक मास्ट हम को लेना पड़ेगा न कि इस बाड़ी पर लगता है कि इसके लिए फिसकल डॉय में होता है तो यहां से अब जैसे कि मैंने आपको बता है कि फोर्स हमारा ऐसे लगता है अब यह बॉड़ी मोशन में मतला ओ रहाए हो तो तो एसके अपन एंदिशन फेलेशन हों रहा ना जितना फोर्ष में नहां रहेगा यह फोर्स लेटें दस न्यूटन है और को उसका फोर्स लेट से फाई न्यूटन है तो जो टूटल एक्सेलरेशन लगया इस बॉड़ी पर वो क्या होगा बताओ टैन माइनस फाई न्यूटन अपॉन एम जो एक्सेलरेशन लगया है वो बॉड़ी का मास कुछ भी ले लो अब बता सकते हो मास अगर मैं फाई ले लिए तो फाई व स्फॉड़ी यहां पोदी क्या हो लाँ था की एक्सेलरेशन में था ठीक है एक्सेलरेशन में था अटो जो आपका एक्सेलरेशन लेक्म उलादी देल साट है ने को फॉर्स वो फ्रिक्षिनल फॉर्स के बराबर हो जाता है यह में चाहला लगता है और अगर बॉड़ी रूख रहा है वह हो गारि-इस तो जो फॉर से ब्रॉफ clerk से तो इसक्योव जाओ इस्कों पॉत्ति यहां तो तो यहां पर एक्सेरेशन रहरा वह क्यास्यरेशन थे फ्क्यां आपना पर इस कंडिशन में माइनस फ्क आपनरेश चै高 łz बढ़़ी जब रैलेटिव मोशन में ठीक है तो ये भी नोट आप करके रहना अपने खुद के लेंवेश भीनोड करके रखो जैसा मैंने आपको सिखा वैसा नोट करके रहूं ठीक है तो चलो एक डिक आपको स्टैक रिक्षन और अपना काइडिक में क्या फरक है स्ट्रीक फ्रिक्शन वोता है चलो यह स्ट्रीक फ्रिक्शन व Я पर देख lucky तो बहुत को पता है कि ऐसा फ्रिक्षन होता है कि बॉडी को रोख के रखता है ठीक है ना बॉडी को क्या करेगा रोक के रखेगा यह यह ऐसा एक से लगाए बॉडी को आप फ्रॉस अप्लाय कर रहे हो लेकिन बॉडी को रोख है तो मैक्सिम काडिक फ्रिक्षन कर बोट है जब इसका मैक्सिम काडिक नूटन है और अपका अप्लाइड फ्रॉस तू नूटन लगए तो यह आपका दोनों सबस्क्राइब तोई तू पॉंट वन ञजाहिक ब Purdue खें तो यह स्ंसेगर कर अध। ऑप बस बस में डाऊन कर रहे हो ठिकत है यह बस हो गया तो बस में आप्टरेहल कर रहे होते हो तो सबस्पसी यह जैसे बस आगे की तरफ एक्स dore बॉक्स बॉक्स ही जाता है थो आपका पीछे नहीं जाता है तो क्यों यहाता है क्योंकि इस पर इस पर बस एक्सलेट होड़ा इसकी वह से लग गया ओर जो सर्फेस औफ और यह बॉक्स है जो बीच में जो भी फ्रिक्शन लग रहा है वह आपको कौन सा विक्षिन और इस बॉक्स को उदरी रोक के रखा है तो अगर यह strategic friction नहीं होता तो box पीछे चला जाता सम्झे आप तो यहां पर static friction क्या करेगा box को वहीं पर रोक के रखेगा दूट hy UP dejar तो यहां पर च gaming लें थी अंडू हो ग्रूश यह उस स्काबीट यह ना हो बोर्थ सब्सक्राइब करें तो यह भी बॉक्स को ऐसे इस तरफ एक्सलेट करें तो वैसे फ्रिक्षिन फोर्स एसे लगे यहां समझ गया ना यहां पर बुल रहाँ है तो वही चीज़े यह वैसे इस बाक्स जो है अब उदर ही रहेगा आपका बस कौन से अक्सलेट किया वह जादा लग गया तो फिक्षिन फोर्स को साथ कैंसल भी कर सके तो इस इसका रखते हैं आपका रेलेटिव मोशन में रहता है घ्क है तो जो फ्रिक्षन लगते बॉक्स और सर्फिस के बीच में तो आपका इसम्छसा ऐता का Rider रिक्शन हेना तो इसमें आप फॉर्मुला एक हुआ था Fस फॉर्मुला फॉर्मूला क्या था तो यह आप lijसामपल लोट कर रहे तो यह formula note कर लेना अगर यह ऐसा है तो वह वेट के बरावर होता है ठीक है याद रखना चलो आगे देखते हैं आगे क्या examples यह basically example 5.7, 5.8, 5.9 example 5.7 start करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा अगर बच्चो आपको यह मेरा काम जो कि मैं free education प्रोवाइड कर रहा हूं यह पसंद आता है तो आप मुझे contribute कर सकते हैं जैसे आपको आप रीड कर सकते हैं मैं आप रीड कर रहा हूंगा तो आप रीड कर ले ना पॉशन अपने डश्टूग मैं सब तीनों एक्जांपल यह बारे बता रहता हूं थीक है तो देखो 5.7 example में आपको क्या दिया है basically उसमें क्या दिया कि acceleration वह जो मैंने आपको बसका एक्जांप कितना रहेगा ताकि वो box उदर station रुका हुआ रहेगा ठीक है और surface और box की friction कितना दिया है तो रुका हुआ रहेगा तो जो friction रहेगा वह आपका static friction रहेगा ठीक है coefficient of static friction उसमें दिया है that is 0.15 यह दिया हूआ और यह पूछा आपका maximum acceleration कितना हूआ ठीक है बच्चों तो आप आपको क्या इसमें बोला है कि जैसे एक्सलेरेट होता है एक मिनटा तो जैसी सब्सक्राइब के साथ चलेगा क्या ट्रें तो इस पर फोस लगा यहां पर फोस वो किसके बराबर रहे तो बच्छो यह जो फोस लग रहा है आप वो फोस वो किसके बराबर रहे ताकि बॉडी रुका रहे गा रहे तो आपको फोस रहेगा वो किसके बराबर रहेगा पोस हो फोस भी मेक्स लग गया तो पॉसका फॉर्मृला क्या होता है था को प्रम्ला पॉस्टे के बराबर रहते है थीक है तो यह जो इन तो आप लगा लो नियुवे साब को पता है 0.15 और जी कितना है 10 तो आप लगा ओगे तो कितना आधा है 15 15 15 15 निया गा 10 1.5 बंडिप्लिकेशन मिस्टेक 1.5 मिटर सेकेंड स्कुर्ड ठीक है तो यह आपका यह मैक्स मिलगा यह समदा 5.7 चलो हम लोग 5.8 पे आते हैं तो बच्चों हम लोग 5.8 देखते हैं ठीक है तो इसमें क्या है कि एक सर्फेस है ओके तो यह सर्फेस के ऊपर एक box रखा हुआ है इस box का जो mass है वो कितना है वो 4 kilograms है ठीक अब यह बाग सो है जस्ट स्लाइड होने वाला है इसका मतलब जो भी उस पर friction लग रहा हो वो friction कौन सा होगा static friction ठीक है तो static friction इसमें कितना दिया coefficient of static friction वह यह आपको find करना ठीक है static coefficient of static friction आपको find करना है यहां पर ठेक Kings अब येक एंगल में है यहां तो एंगल कितना है तीस ऐंप इस फिफ्टीन डिग्री ठीक है आपके बुक में स्टार्ड़ कें इसमें डिया हुए बॉडी है ठीक अब इस पर रिजॉल करने का मतलब क्या कि कौन कौन साथ पर फोस लग रहा है तो चलो जो इस पर पहला जो आपका वेट लगे या वो नीचे की तरफ लगे है तो यह आपका क्या रहेगा मैंने आपको क्या बताए है जब यह एक एंगल पर रहेगा वह सर्फेस तब करने से इक एंगल यहांपर है ठीक है है किसको करन mr action को और गोmitt को करेंगे ठीक है तो दो अब सब्सक्रच्व करते यह जो है यह जो है यह नियूंट हो जाए गा इस के फटा नहीं होमा जाएगा लॉट लसके ना 90-degree है ठीक और यह एंगल ए तो यह जो एंगल रहेगा न यह यह भी थज़़ुत अ है तो देखो यह जिस जिस लाइन पर थेटा रहता वह क्या रहता है है कॉस्ट हुँता यह नहीं रहता है वह क्या हो जा कर दो होके। साइन थेटा एम Uhm हम लोग opposite ले सकते हैं equal and opposite मतलब जो normal reaction के जो opposite है वो mg cos theta है और जो friction force के जो opposite है वो क्या है वो mg sin theta है यह दोनों balance कर रहे हैं ठीक है तो by balancing हम लोग क्या लिख सकते हैं by balancing normal reaction is equal to mg cos theta ऐसे मैं लिख सकता हूं जो normal reaction है वो इसके बराबर है और जो frictional force है static friction force है वो आपको किसके बराबर है किसके equal to mg sin theta ठीक है तो आपको क्या करना है divide करना और कुछ नहीं यह first ले लो यह second ले लो ठीक है यह आपको फॉस्ट ले लो यह फॉस्ट ले लो तो dividing 2 by 1 dividing 2 by 1 इसका मतलब मैं fs को उपर रखता हूं यह mg हो गया sin theta अपॉन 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 एन यह रहेगा mg cos theta ठीक है तो यह mg mg cancel हो गया और यह sin theta upon cos theta will be what tank theta और यह जो fs है fs का formula आपको पता है fs is nothing but static friction क्या होता है mu s n होता है ठीक है याद है ना इसके पहले मैंने आपको बता है तो fs के बदले आपके लिख सकते हो mu s n upon n is equal to tank theta ठीक तो यह n n cancel हो गया तो जो time theta तो theta के जो value कितनी है 15 degree तो tank 15 degree अगर आप find करते हो तो बाई log book तो tank 15 degree कितनी मिलती है 0.27 ठीक है log book की video मैंने डाली है चैनल पर आप देख लेना ठीक है log book आप 10 की value कैसे निकालते है log book यूज करके ठीक है तो यह हमारा यहां पर coefficient of static friction मिल गया ठीक है यह समझा ओके तो अभी हम लोग चक कर डाले मतलब यह move होगा basically तो अब क्या यह इसमें kinetic friction लग रहा है kinetic friction लग रहा है इसका मतलब कि यह box motion में relative motion में ठीक है इस पूरे क्या इसको बुलेंगे पुली पे तो जो भी ब्लॉक पे और यह पुरे ट्रॉली सिस्टम पर मतलब यह पुल्ली है जाम से यह string है धागा है वह लटका हुआ है और यह मतलब जैसे यह आगे करें यह नीचे होगा ठीक तो यह फोर्स अब जैसे मैंने बता है कि यह जो बॉक्स ब्लॉक के आपका मोशन में रहेगा मतलब वो सेट में चलेगा तो इस पर फोर्स लगा है वैसे के लिए यह सैड में तो उसमें पूछा है कि पूरे सिस्टम में अलगे एक्सली कितना लग रहा है क्या एक्षलीरशन मतलब 100 ब्लॉक का एक्सलीर्शन और कितना तो यहां पर निए हैं और शफ़ी एक ही रहेगा सिर्फ टी रहेगा और सबस्थ यहां पर भी एक धागा का जॉइंट रहता तो यहां पर दूसरा टेंशन आपका अलग हो गया ठीक है तो यह आप नोट याद रखना तो हम फाइंड करते एक्सेलरेशन और टेंशन एक्सेलरेशन किसका इस ब्लॉक का और इस म रिमूव होगा और यह जो आपका मास है नीचे की तरफ मोगा तो एक्सेलरेशन उसका क्या होगा और टेंशन करते हैं अब देखो इसमें हम लोगों पता है फ्री बॉड़ी डागराम फ्री डागराम जो कि मैंने आपको पहले इसके पहले बताया है तो फ्री बॉड़ी ड तो वेट लगे हों कितना लगे है थर्टी न्यूटन ठीक है त्री यहां पर आपके टेश्टिंग में दिया है बट मैंने यह लिखने था तो ऐसे भी अपर एक और लग रहा है फोर्स की टेंशन है ठीक अब क्या है कि यह जो बॉड़ी है पूरा सिस्टम में मोशन में मतल सब यह ब्लॉक मूफ कर रहा है तो यह भी नीचे के तरफ मूफ करेगा तो इसका मादब टोटल इस ब्लॉक पर फोर्स लग रहा है वह नीचे की तरफ लग रहा है तो यहां पर यहां पर कंसेप्ट है को याद रगना ठीक है यहां पर टोटल फोर्स लग रहा है इस मैं इ साइड में यह 30 Newton की साइड में तो इसको मुलेट से वेट इडबलू ले ले लेते हैं ठीक है डबलो इसको इस तो थर्टी न्यूटन है यह तो क्या होगा यह यह वेट इसको टेंशन के बराबर हो जाता है है कि नहीं बट यहां पर फोर्स लग रहा है तो यह समझा तो यह जो फोर्स होगा यह फोर्स क्या होता है बैसिकली मास इंटू एक्सलरेशन और वेट है यह जो आपका वेट है इसका मास कितना है थ्री तो यह त्री यह हो गया तो टी सिवर्स तो यह पर आपका यह फिर इसको ऐसे एक्वेशन रखते है ठीक यह आपका फर्स्ट एक्वेशन यह मैंने इसका फ्री बॉड़ी डागरेम बना था अब इसको आप कॉपी कर लो लग रहा है जड़ा देखते हैं इस ब्लॉग पर यह साइड में टेंशन लग रहा है और यह साइड में कानेटिक फ्रिक्शन लग रहा है ठीक है इसका यह फ्री बॉड़ी डाइग्राम जिसमें मैं फोर्स आपको बताता हूं और यह कितने वेट का है 20 इसका मास कितना 20 kg मैं इस पर बात करूं तो इस इसका मतलब मतलब एक साफ तो यह साउन में दिक तो एक कॉन्सेप्ट क्राइब ऐसा रहेगा ठीक है यह समझा यह आप नोट करके रखना अगर यह फोर्स मतलब यह जो बॉड़ी अगर यह साइड में नहीं लग रहा रहता तो यह जिरो हो जाता तो अगर यह इदर आएगा तो अगर यह रहता तो लेकिन यह मूव हो रहा था लेकिन इसके लिए तो इस पर टोटल फॉर्स था है यहां पर तो यहां पर आपको पता है में कितना है कितना दिया आपका 0.04 डिया तो इसको मैं 0.04 ले लिता हूं अब नॉर्मल एक्षिन क्या होता है नॉर्मल एक्षिन कुछ तो यह हो जाएगा 20 20a is equal to t- इस सबको multiply करो कितना आता है यह सब को multiply करने पर 8 आता है तो यह मैरा second equation हो गया ठीक है तो मेरा यह दो equation मिल गया अब वो दोनों equation को मैं लेकर solve करता हूं तो मैं tension और acceleration दोनों मिल जाएगा कि दोनों में tension और acceleration नहीं दिया ना तो दोनों मिल जाएगा by simultaneous equation तो यह भी copy कर लो अभी मैं इसको rough करता हूं तो आपका जो first equation आया था वो क्या था याद है बताव बताव फर्स जो equation आया था वो equation क्या आया था तो यह दो आया था यह first वाला और यह second वाला ठीक है अब मैं क्या करता हूं इन दोनों को एड़ करूं कि सब्ट्रैक करूं तो इसको एक काम करता हूं जो टी-8 है ना इसको माइनस एट प्लस टी लिखता हूं चलेगा ओके अब मैं इसको एड़िंग करता हूं by simultaneously अगर मैं 0.23 तो अगर आप इसको डिवाइड करोगे डिवाइड कर लो डिवाइड करोगे तो 0.96 मेटर पर सेकेंड स्क्वाइर मिलेगा तो यहां पर acceleration आपको मिल गया ओके अब हमको क्या निकाल ला है टेंशन तो यह एक्सलेशन की वैल्यू या तो इस इक्वेशन में डालो एक्वेशन नमबर में चलो वन में लेटा हूं थर्टी माइनस टी इस इगल स्टू त्री यह गया 0.96 ठीक है 0.96 ठीक है ठीक है ठीक है मंटिप्लाय करने के बाद यह जो माइनस टेंशन ने ओधर जाएगा तो यह जगा 30 माइनस कि यह जो मंटिप्लाय करने के बाद 2.88 आता है इस इकॉल्स टू टेंशन तो यह टेंशन आपका कितना मिलता रहा हूं अब टेंशन क्या एक फोर्स ही है ना बेसिक लिए स्ट्रिंग पर फोर्स लगता है तो न्यूटन ठीक है तो टेंशन में मिल यहां यहां पे और एक् झाले लिए 않ते है एकि यहां वया है विए सुड़ में टेल्वेत कितना तो टेंशने झाले से घर एक ता है बन्हैं यहां भोर्स फाले से खेंचाने करफ्वे हैं गलोर्स अधार है न लोर्स